हाँसलों की तरकस में कोशिस का वो तीर जिन्दा रखो हार जाओ चाहे सब कुछ जिन्दगी में लेकिन एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिन्दा रखो जी हाँ साथियों बिल्कुल इन्हीं उम्मीदों को जिन्दा करते हुए आज हम आगे बढ़ेंगे और बहुत ही महत्वपूर टाफिक लेकर के आए हैं ये कलास होली 2020 मेरी कार्ड हो रही है आज येनिकी 10 मार्च 2020 को आप लोगों से बिनवर निवेदन और प्रार्थना है कि इस होली को सफल बनाए और इस वीडियो को पूरा देखना कांसेप्ट आपका क्लियर होगा और इस वीडियो को लाइक कर दो तुरन जल्दी से और सेयर अवस्य करना चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए जिसे की घर बैठे मैत सीख सके हैं चलिए आगे बढ़ते हैं हमारा कुश्चन है और आपका भी कुश्चन है यह तीन संख्या दी गई है इनको हमें संख्या रेखा पर परदर्सित करने हैं संख्या रेखा आप सभी जानते हो ऐसे होती है जिस पर बीच में 0 होता है ये इधर मैं इसको बढ़ा दूँगा 0 इधर side में side में इसलिए लिखा हूँ चुकि हमें minus वाले से मतलब है नहीं तो इस वज़ा से मैं इसको थोड़ा किनारे लिख रहा हूँ ठीक ना जिस पर दाहिनी side सभी यंग positive होते हैं बाहिनी side सभी negative होते हैं तो यहाँ पर साथियों 1 है और यहाँ पर 2 है इधर side में यहाँ पर minus 1 है और इधर यहाँ पर minus 2 है अगर आप लोगों ने भिन्न वाला वीडियो देख लिया कि भिन्न को संख्या रेखा पर कैसे परदरसित करते हैं तो आपको यह concept clear हो गया होगा नहीं देखा है तो description में देखो link होगी अभी इस वीडियो को पूरा देखोगे तो last में आपको link मिल जाएगी screen पर उसको देख लेना उसमें सब clear हो जाएगा और ज्यादा इसमें तो हम फिलाल बताई रहे तो 0.2 जरा सोचो यह 0.2 मतलब क्या है यहां तो कहीं दसमलो मिले नहीं रहा आप कहोगे कहां दिखाएंगे इसको क्या यह 2 पे दिखाएंगे नहीं 0.2 एक्चुली क्या है किसके बीच में है 0 झीरो और एक के बीच में जिरो पॉइंटू यह काहने का यह मतलब है कि जीरो और एक के बीच में कहीं 0.2 होगा, है न, यह होगा न लेकिन अच्छा एक बात सोचो कि 0.2 को हम क्या लिख सकते है 0.2 ko हम दुरिबाटादफ लिख सकते हैं 나 क्या लिख सकते हैं 2 upon 10 2 upon 10 लिख सकते हैं इसमें तो कोई मुसिबत है नहीं ना लिख सकते हैं ठीक है तो यहां से आपको एक बात समझ meetings कि यह तो हम पागए कि इन्हीं दोनों के बीच में लेकिन अब जो हमारा हर आवरानीचे हर ये जितनी है गिंती जैसे दस है न तो हम जीलों और एक के बीच की जगह उसको दस भाग में बाटेंगे कितने भाग में बामेंगे दस बराबर भाग में बाटेंगे तो चलो बांट लेते हैंद्यान देना ये देखो दो भाग हो गया मतलब एक इधर एक इधर अब देखो तीन हो गया चार पांचे साथ आठ नौ दस दस बराबर भाग हो गये बहुत ध्यान से समझना आपको थोड़ा सा छोटा दिख रहा होगा तो इसमें दिखा देता हूँ ये लो केलियर हुआ 10 बराबर भाग दिख रहे न फिर सीचीन लोग 10 बराबर भाग हैं देखो एक दो तीन चार पांच 6-7-8-9-10 10 तो साथीों प्रियमित्रों अगर कोई बस्तु 10 है क्या है अगर कोई बस्तु क्या है स्वरी 10 नहीं यार 1 है और एक उस बस्तु के 10 पार्ट कर दिये मतलब इसी में से दो पार्ट जैसे ये कहने का मतलब यह पहला वाला और यह दूशरा वाला भी कि यह इतना दूशर बटा दस है बात समझ गए न लेकिन दूशर बात बना करोगे यह लाइंट वाला जूब टुंत नहीं पर यहा पर यहीं पर रहेगा दूसरे वाले पर ठीक ना, अगर ये एक बटा दस की बात करता चुकि दस भाग बने, ये दस खाने है ये दस पार्ट में बटा है तो 1 अपां 10 इस पे होगा, 2 अपां 10 इस पे होगा 3 बटा 10 इस पे 4 बटा 10 पांच बटा 6 बटा 7 बटा 8 बटा 9 बटा 10 बटा 10 10 बटा 10 मतलब 1 समझ गए ना, दिमाग में आ गया ना तो यार अगठ एक बटा 10 दिखाना है तो इस पे 1 बटा 10 होगा इस पे क्या होगा 1 बटा 10 इस पे 2 बटा 10 हो गया यहां पीछे से अगर आ जाओ तो यहां 9 बटा 10 है ठीक यहां से अगर आ जाओ तो 8 बटा 10 है यहां पर अगर आओगे तो 10 बटा 10 है 10 बटा 10 मतलब एक और रियल में एक है भी यहां पर नीचे देखो है ना समझ गए ना तो यह होता इसका सारा फंडा 1.9 को भी ऐसे कर लो चलो चुटकियों का खेल है या दिए और पीडियो को इसकी मत करना पूरा देखना समझ में आने की गारेंटी होती है भाई बस पूरा देखना भागना मत स्क्रीन सार्ट ले लो अगर लेना है तो जल्दी से जल्दी करो फट से तो साथियों इस तरह से आप ये कांसेट क्लियर कर लिये होंगे आज टाइम की कुछ कमी है इस वज़ा से हम इसे यहीं पर इंडि करेंगे बहुत चोटा वीडियो होगा आप लोगों से निबेदन ह कि इसे समझ गए तो जादा फिज़ादा सेयर करना बस यही एक चीज़ ध्यान रखना है पहले ये किसके बीच में है ये देखना है और अगर वो चीज़ समझ में आ गई न तो फिर आपको क्या करना है संख्यर एका पर उन संख्याओं के बीच में जो जो मतलब बीच में आ रही जिसके बीच में वो उसके भाग कर देने हैं बस आपसे बिनम्र जैबेदन है इस वीडियो को ज़्यादा सेयर करना साथियों और लाइक तुरंद करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को आन करना जिसे कि आपको अगली वीडियो भी मिल सके और होती हैं तो बने रहे हमारे साथ सुक्रिया कोटी-कोटी धन्यमाद जैहिंद मिलेंगे फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सभी बने रहे हमारे साथ